Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही एकदम dhaba style आलू पराठे की रेसिपी। आलू के पराठे सभी को बहुत पसंद रहते हैं और जब ये दही के साथ मिल जाए तो फिर तो मज़ा आ जाता है। आप एक बार मेरे तरीके से ये आलू के पराठे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने बहुत आसान तरीके से ये रेसिपी बनाई है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आइए आज की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम यहाँ पे एक पैन ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच जितना ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। बाद में हम डाल देंगे जीरा, राई, साथ में दो पिंच हींग डाल देंगे और इसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें। अभी हम बना रहे हैं आलू की स्टफिंग। स्टफिंग आप चाहें तो ऐसी भी बना सकते हो, उसमें आप आलू में सब कुछ ऐड कर लें, प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता। लेकिन अगर आप फ्राई करके फिर ऐड करते हैं तब इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है स्टफिंग में। ये देखिए प्याज जो है सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इसे एक दो मिनट के लिए सौटे कर लेंगे। एक दो मिनट इसीलिए सौटे करें जिससे कि मिर्च का जो एक्स्ट्रा तीखापन है वो चला जाए और इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आ जाए। ये देखिए यहाँ पे हरी मिर्च रेडी। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू को हमने पहले से उबाल लिया था और उसके जो छिलके हैं वो निकाल दिए हैं। आलू को एक मैशर की हेल्प से अच्छे से हम मैश कर लेंगे। एकदम बढ़िया से मैश करना है, आलू के टुकड़े नहीं रहने चाहिए। वही मेन रीजन रहता है आपके आलू के पराठे फटने का। अगर आप आलू एकदम बढ़िया से मैश करेंगे फिर आपके पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। ये देखिए हमने अच्छे से आलू को मैश कर लिया। अब हम इसमें डाल देंगे नमक, साथ में लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर ये कम डाल रही हूँ मैं। इसके बाद लास्ट में Garam masala पाउडर अच्छे से मिला लेंगे। ज़्यादा मसालों का हमें यूज़ नहीं करना है, इतने ही मसाले जो हमारे रेगुलर मसाले रहते हैं बस वही डालेंगे। उससे ही जो आलू के पराठे वो बहुत अच्छे बनते हैं। मिला लेंगे, फ्लेम को बिल्कुल मीडियम करना, अच्छे से आपको मिक्स करते जाना है। और ये देखिए एकदम बढ़िया से देख सकते हैं आप, मसाले मिक्सअप हो गए हैं पूरे में और हमारी स्टफिंग बनके बिल्कुल तैयार है। लास्ट में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे फ्लेवर तो अच्छा आएगा ही, साथ में जो खुशबू रहती है ना धनिया की पत्ती की बहुत अच्छी आती है। तो ये अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद अब हम रख देंगे स्टफिंग को ठंडा होने के लिए। स्टफिंग को ठंडा करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक हम डो लगा लेते हैं, डो लगाने के लिए मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको आलू के पराठों में कलर चाहिए हो तो आप यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल अच्छे से मिला देंगे ऑयल डाल के। जब ऑयल अच्छे से मिक्सअप हो जाए पूरे फ्लोर में तब हम इसका डो लगाएंगे। डो लगाने के लिए हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, बैचेस में करके डालिएगा। जो आलू के पराठे का डो है वो एकदम सॉफ्ट लगता है, आपको टाइट डो नहीं लगाना है। अगर टाइट डो लगाएंगे आप फिर पराठों में वो टेस्ट नहीं रहता है, ना ही पराठे नरम बनते हैं। अगर आपको चाहिए कि पराठे एकदम नरम रहे, आप इसे अगर रखे रहे चार से पाँच घंटे तब भी ये नरम रहे, तो आपको एकदम सॉफ्ट डो लगाना है।
हल्के हाथ का यूज़ करिएगा, टाइट हाथ का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, तभी सॉफ्ट डो लगेगा। और जितना आपको लगे पानी की ज़रूरत है उतना ही आप यहाँ पे पानी डालें, वरना आटा जो है वो काफ़ी ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो ये मैं मिक्स करती जा रही हूँ। पहले हम आटे को इकट्ठा करेंगे, बाद में इसे हल्के हाथ से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के गूंथना स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डो लग के बिल्कुल तैयार है। अब हम स्टफिंग चेक कर लेते हैं। ये देखिए अब स्टफिंग भी बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है, देख सकते हैं। अब हम पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने बॉल्स कट कर ली है, मीडियम साइज की बॉल ली है, ज़्यादा बड़े हमें पराठे नहीं चाहिए साइज में। थोड़ा सा फ्लोर लगा के इसे हम बढ़ा लेंगे, ये देखिए। और इसके बाद अब हम इसके बीच में स्टफिंग अच्छे से फिल करेंगे। तो यहाँ पे आलू की स्टफिंग बीच में बिल्कुल सेंटर में आपको रखना है और पराठे को अच्छे से फोल्ड करते जाना है। एकदम बढ़िया से फोल्ड कीजिएगा, कहीं से भी ये जो है खोलना नहीं चाहिए, वरना आपकी स्टफिंग बाहर निकल जाएगी। अब हम थोड़ा सा सूखा फ्लोर लगाएंगे और इसके बाद इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप, आपको चारों तरफ घुमाकर बेलना है, एक ही जगह में, बीच में आपको प्रेशर नहीं देना है, वरना आपका पराठा जो है वो साइड से मोटा रहेगा, बीच में पतला हो जाएगा। चारों तरफ घुमा के बेलेंगे तो आलू की स्टफिंग पूरे में अच्छे से फैल जाएगी। अब हम सेकना स्टार्ट करेंगे। सेकने के लिए पहले से तवे को अच्छे से गर्म कर लें, इसके बाद फ्लेम को मीडियम करके पराठा डाल दें और जब ये एक साइड से सिक जाएगा तब हम इसे पलट देंगे। ऊपर की सरफेस पे ऑयल लगाएंगे या फिर आपको अगर घी लगाना हो घी भी लगा सकते हैं, लेकिन आलू के पराठे में ऑयल ही लगता है, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और काफ़ी टाइम तक हमारे पराठे सॉफ्ट भी रहेंगे अगर आप ऑयल का यूज़ कर रहे हैं तो। पलट देंगे और इस साइड भी हम अच्छे से ऑयल लगा देंगे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है। एक पराठे को सेकने में करीबन तीन मिनट का टाइम लगेगा। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से दबा कर सेकना है। ये देखिए, जब ये अच्छे से दोनों साइड से सिक जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट दोनों साइड से देख सकते हैं सिक गया है पराठा, बिल्कुल भी आपने देखा फटा नहीं और ना ही टूटा। तो इसे हम रख लेंगे प्लेट में और यहाँ पे सारे पराठे इसी तरह से सेक लेने हैं। आप चाहें तो ऐसे ट्रायंगल शेप का भी बना सकते हैं, उस शेप के भी पराठे अच्छे बनेंगे, फटेंगे भी नहीं। बस बीच में प्रेशर नहीं देना है, फिर आपके भी पराठे बिल्कुल मेरे जैसे बनेंगे। ये देखिए, इस साइड ऑयल लगा दिया, दूसरे साइड भी लगा देंगे और अच्छे से सेक लेंगे। तो ये हमारे गर्मा गर्म आलू के पराठे बिल्कुल तैयार है। आप इन्हें सर्व करें चटनी के साथ, सॉस के साथ या फिर दही के साथ, सभी के साथ इनका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, एक बार ये आलू के पराठे अपने घर में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएंगे। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।